सभी पशुपालकों को राम राम। आज की इस वीडियो में मैं आपको एलडीएम आयुर्वेदिक दवा के बारे में बताऊंगा। यदि आपका पशु सही से नहीं पावसता और थनों के अंदर दूध रख लेता है, या आप नया पशु लेकर आए हैं और जो दूध देते टाइम आपको परेशान करता है, तो आप उसको एलडीएम पिला सकते हैं। यदि आपके पशु का किसी कारण काफ मर जाए और वो दूध देने में परेशानी करे तो आप उसको एलडीएम पिला सकते हैं। यदि आपका पशु बिना किसी कारण दूध कम कर जाए तो आप उसे एलडीएम पिलाकर सही अवस्था में लेकर आ सकते हो। यदि आपके पशु की फैंट कम है और गर्मी के कारण पशु ने दूध कम कर दिया है तो आप उसे एलडीएम पिलाकर सही कर सकते हो। अब ज़्यादातर कहीं देखते हैं तो पशु की पावस के लिए ऑक्सीटोसिन हार्मोन का यूज़ किया जाता है। ये सरकार द्वारा बैन है क्योंकि ये पशुओं के लिए और जो इसका दूध पीता है ये दोनों के लिए हानिकारक है। एलडीएम पिलाकर आप पशु की ऑक्सीटोसिन की आदत भी छुटा सकते हो। इसकी खुराक की बात करें तो एलडीएम 100 एमएल सुबह और 100 एमएल शाम को पशु को दूध निकालने से एक घंटा पहला दी जाती है। चार पाँच दिन लगातार 100 सौ एमएल देते हुए इसकी मात्रा धीरे धीरे कम करते लाएं, 30 से 40 एमएल पर ले आएं। अब से पशु को ऑक्सीटोसिन लगाना बंद कर दें और सिर्फ एलडीएम ही पिलाएं। एलडीएम आपको हमारे मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी, लाइफ लाइन फार्मेसी, सरकारी हॉस्पिटल के पास, गांव असंगा, फतेहाबाद।